Hello everyone and a very warm welcome to SEEKHSHA। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ सभी लोग अच्छे होंगे। तो दोस्तों Agriculture Current Affairs के थर्टींथ पार्ट के ऊपर हैं और ये एग्रीकल्चर के Current Affairs आपके लिए हाईली इंपॉर्टेंट हैं। चाहे आप अभी NABARD Grade A का एग्ज़ाम दे रहे हो, ठीक है, या कोई और एग्ज़ाम आप एग्रीकल्चर बेस्ड दे रहे हो, जैसे हरियाणा का निकला हुआ है एग्रीकल्चर डेवलपमेंट ऑफिसर का, या ibps AFO दोगे, कोई भी आईसीएआर, कोई भी एग्ज़ाम आप दोगे, हर एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। और स्पेशली जो nabard Grade A के बच्चे हैं उनके लिए तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ऑलरेडी बारह लेक्चर इसके ऊपर हो चुके हैं, तो वो सारे के सारे भी आपको कवर अप करने हैं बेटा, अगर आप कॉम्प्रिहेंसिवली अपने Current Affairs को कवर अप करना चाहते हो। एग्जाम जब तक आपका आएगा प्रीलिम्स, तब तक हम बहुत अच्छे से एग्रीकल्चर के Current Affairs जो हैं वो कवर अप कर चुके होंगे, ठीक है। सो बारह लेक्चर्स आपके ऑलरेडी हो चुके हैं। और इसके अलावा जो करंट एग्रीकल्चर का डेटा है उसके लिए एक अलग से हमने सीरीज बनाई है, आठ लेक्चर की सीरीज है, कंप्लीट हो चुके हैं। एग्रीकल्चर क्रॉप डेटा करके वो प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी, उसका लिंक यहाँ पर मैं आपको डाल दूंगा, कार्ड आपको दिख जाएगा, तो उस पर क्लिक करके आप उसको ज़रूर देख लीजिएगा। वो आठ जो लेक्चर हैं वो तो आपके लिए सोना है नाबार्ड वाले बच्चों के लिए, तो ठीक है, तो उनको ज़रूर देखिएगा। एंड आठ अगस्त को आपका पहला मॉक टेस्ट भी हम कंडक्ट कर रहे हैं। ये जो मॉक होगा ये सिर्फ Agriculture and Rural Development का मॉक होगा। इसका मतलब इसके अंदर कितने क्वेश्चंस होंगे, फोर्टी क्वेश्चंस होंगे। फोर्टी क्वेश्चंस को हम पहले आप एज अ मॉक उनको सॉल्व करोगे और उसके बाद फिर हम उनके सोल्यूशंस देखेंगे। लाइव सेशन रहेगा ये सात बजे से शाम को आठ अगस्त को, ठीक है, पहला मॉक है। और इसी तरीके से हम और भी मॉक्स जो है वो कंडक्ट करेंगे। एमसीक्यू कोर्स हमारा चल रहा है, नॉन वीडियो कोर्स है, two thousand plus detail solutions के साथ आपको MCQs प्रोवाइड किए जाते हैं। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में, बहुत ही किफ़ायती दामों के ऊपर ये कोर्स आपको मिलता है। और अभी इसके ऊपर एक बहुत बढ़िया Discount Code भी चल रहा है, EARLY30, ठीक है, तो बहुत ही सस्ते दामों में आपको ये कोर्स जो है मिल जाएगा। इसका एक सैम्पल फ्री कोर्स भी है, वो भी डिस्क्रिप्शन में है, वहां से आप देख सकते हैं। Let us quickly start and see the first question. पहला क्वेश्चन क्या कहता है, in the month of February 2022 Government of India has reduced the agricultural cess for crude palm oil from 7.5% to 2। ठीक है, एग्रीकल्चरल सेस बेसिकली भारत सरकार जो लगाती है क्रूड पाम ऑयल के इंपोर्ट के ऊपर, वो पहले साढ़े सात परसेंट होता था। फरवरी 2022 में सरकार ने इसको कम करके कितना कर दिया है, सात परसेंट, साढ़े छः परसेंट, पाँच परसेंट, चार परसेंट या साढ़े तीन परसेंट। इनमें से एक आपका सही आंसर होगा, साढ़े सात, साढ़े छः, पाँच, चार या साढ़े तीन। देखो तुक्का लगाने का तो स्कोप बिल्कुल जीरो के बराबर है, इसके अंदर तुक्का लगाने का कोई स्कोप नहीं है। ये तो या तो आपको आता है या आपको नहीं आता। And here the right answer guys will be option नंबर सी फाइव परसेंट, ठीक है, फाइव परसेंट। और जितने भी क्वेश्चंस आप कर रहे हो ना, मैं आपसे बार बार यही रिक्वेस्ट करूंगा कि क्वेश्चन को करके एक बार आपने पहले पढ़ लेना है क्वेश्चन, उसके बाद खुद से सॉल्व करना है, ठीक है, उसके बाद आगे का वीडियो देखो, तभी आपकी प्रैक्टिस अल्टीमेटली होगी। एमसीक्यू फॉर्म में वीडियो को लेकर के आने का फायदा ही तभी है, ठीक है। तो पाँच परसेंट जो है एग्रीकल्चर सेस है, लगता है क्रूड पाम ऑयल के ऊपर, पहले साढ़े सात परसेंट था। ओके जी, सेकंड क्वेश्चन के ऊपर आ जाएं, वो एक फैक्चुअल सा क्वेश्चन है, उसके अंदर बहुत ज़्यादा डिटेल में हमें जाने की जरूरत नहीं है। Farm machinery and training and testing institute कहाँ पर लोकेटेड है? इंडिया का farm machinery training and testing institute, option A Budhni, B Hisar, C Anantapur, D Biswanath Chariali और E all of the above. ठीक है, लोकेशन बेस्ड एक क्वेश्चन है ये आपका, इंस्टीट्यूट बेस्ड। ये नाबार्ड आईबीपीएस हर के अंदर आपको दो से तीन क्वेश्चन पेपर में दिख जाते हैं कि location based, location specific questions जो है वो पूछ लेता है। तो यहाँ पर आपका जो सही जवाब है दोस्तों वो होगा option E all of the above. ठीक है, इन सब जगहों पर आपका farming machinery training and testing institute जो है वो लोकेटेड है। तो बेसिकली बेटा ये अब आपको लगेगा कि सर ये तो स्टैटिक पार्ट है, तो जब हम पीआईबी को कवर करते हैं ना बेटा, तो पीआईबी के अंदर जितना करंट बेस निकलता है ना, स्पेसिफिक निकलता है एग्रीकल्चर के लिए, उससे ज़्यादा स्टैटिक के पॉइंट्स निकलते हैं अगर आप कभी खुद से पीआईबी को फॉलो करते हो। और ये पीआईबी की ही एक न्यूज़ में थी। ऑल टुगेदर वो न्यूज़ हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं थी, या उस न्यूज़ के अंदर ऐसा कुछ नहीं था कि हमारे पेपर के लिए वो इंपॉर्टेंट हो या हमारे पेपर में उस न्यूज़ में से डायरेक्टली कोई क्वेश्चन आए हमारे लिए, लेकिन जो एसोसिएटेड इंफॉर्मेशन है वो इंपॉर्टेंट हो जाती है। ठीक है, और current affairs को करना भी इसी तरीके से चाहिए। जब हम किसी सब्जेक्ट की स्पेशलाइजेशन में जा रहे हैं, जब हम जनरल नॉलेज के अंदर जाते हैं, जीके के अंदर जाते हैं, जनरल अवेयरनेस के अंदर जाते हैं, वहां पर इंपॉर्टेंट होती है न्यूज़, वहां पर इंपॉर्टेंट होता है जो न्यूज़ से रिलेटेड फैक्ट है। लेकिन जब हम सब्जेक्ट की स्पेशलिटी के current affairs की बात करते हैं ना, तो सिर्फ और सिर्फ हमारा फोकस न्यूज़ के ऊपर नहीं रहता, उस समय हमारा जो एक मेजर फोकस है वो एसोसिएटेड एरियाज के अंदर भी रहता है। ठीक है, तो farm machinery training and testing institute जो है बेटा ये बुदनी के अंदर है, एमपी में, हिसार हरियाणा, अनंतपुर आंध्र प्रदेश, विश्वनाथ चरियाली असम, ये सब के सब जो एरियाज हैं यहाँ पर आपका ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट जो है वो लोकेटेड है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर आ जाएं फटाफट से। Third question, neem coated urea India में एग्रीकल्चर में किस वर्ष में इंट्रोड्यूस किया गया था? नीम कोटेड यूरिया, देखो कितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। और ये आपके ऑप्शंस हैं 2014-15, बी 15-16, सी 16-17, डी 17-18 या फिर E none of the above. कौन से वर्ष में नीम कोटेड यूरिया को हिंदुस्तान में इंट्रोड्यूस किया गया था? तो the right answer guys here will be option B 2015-16। जो नीम कोटेड यूरिया है बेटा वो आपका 2015-16 के अंदर इंडिया के अंदर इसको इंट्रोड्यूस किया गया था।
Okay, so neem coated urea introduced since 2015-16 to ensure long availability of nutrients in the soil by slow release of nitrogen. तो जब आप यूरिया को नीम से कोट कर देते हो ना, एक तो देखो उससे क्या होता है, जो नीम है वो जो नेगेटिव इफेक्ट होता है ना यूज ऑफ फर्टिलाइजर्स का, उसको स्लो डाउन करने में आपको हेल्प करता है और long term availability of nutrients के अंदर भी हेल्प करेगा, क्योंकि जो नीम कोटेड यूरिया है ना उसमें से जो नाइट्रोजन है वो स्लो रेट के ऊपर जो है वो रिलीज होगा। Okay, it has also helped in curtailing diversion of urea for non agricultural activities. पहले क्या होता था, सरकार यूरिया के ऊपर सब्सिडी देती है, आप जानते हो। तो पहले क्या होता था, ये जो सब्सिडाइज्ड यूरिया है, यूरिया के ऊपर सब्सिडी दी जाती है एग्रीकल्चर के पर्पस के लिए, लेकिन ये सब्सिडाइज्ड यूरिया अलग-अलग सेक्टर्स के अंदर जो है इसकी डाइवर्जन हो रही थी, ठीक है, कालाबाजारी हो रही थी। तो अब नीम कोटेड यूरिया जो है वो किसी और काम आ ही नहीं सकता, वो किसी दूसरी नॉन एग्रीकल्चरल एक्टिविटी के अंदर यूज हो ही नहीं सकता। तो अल्टीमेटली जो डाइवर्जन है यूरिया की, जो सब्सिडाइज्ड यूरिया की, अल्टीमेटली उसको भी रोकने में ये नीम कोटिंग ऑफ यूरिया जो है वो हेल्प करेगा। चलिए फोर्थ क्वेश्चन के ऊपर आ जाएं। Tinospora cordifolia is the scientific name of. Tinospora cordifolia scientific name या बॉटनिकल नेम के ऊपर तो आप जानते ही हो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। Option A giloy, B aloe vera, C ashwagandha, D Ashoka, E none of the above. Tinospora cordifolia ये किसका साइंटिफिक नेम है? ठीक है, तुक्का मेरे ख्याल से तो काम करेगा नहीं, नेगेटिव मार्किंग ही होगी अल्टीमेटली। चलिए, तो the right answer guys in this case is option A giloy. Giloy is the right answer. ठीक है, तो गिलोय बेसिकली न्यूज में था, बड़े टाइम से ना मीडिया के अंदर एक बात चल रही थी कि गुडुची या जो गिलोय है ये कंजम्पशन के लिए सेफ नहीं है क्योंकि ये टॉक्सिक टॉक्सिक इफेक्ट्स प्रोड्यूस करता है। तो सरकार ने एक क्लैरिफिकेशन दिया कि गुडुची जो है वो या गिलोय जो है वो बिल्कुल सेफ है, और जो मीडिया के अंदर ये फॉल्स एक न्यूज़ चल रही है कि गिलोय या गुडुची लीवर को डैमेज करता है वो पूरी तरीके से गलत है। ठीक है, सो गिलोय और guduchi which is also called Tinospora cordifolia is safe as per available data, सरकार का ये कहना है, और ये किसी भी तरह का टॉक्सिक इफेक्ट नहीं प्रोड्यूस करता। सरकार ने भी बोला कि गुडुची के बहुत सारे या गिलोय के बहुत सारे मेडिकल एप्लीकेशंस हैं, वो वेरियस डिसऑर्डर्स को ट्रीट करता है। It can be used as a antioxidant, anti hyperglycaemic, anti hyperlipidemic, hepa hepatoprotective, cardiovascular protective, neuroprotective, osteoprotective, radioprotective, anti anxiety, adaptogenic.
Analgesic, anti inflammatory, antipyretic, anti diarrhoeal, anti ulcer, anti microbial and anti cancer. तो ये सारे के सारे यूजेस इसके एस्टैब्लिश हुए हुए हैं और सरकार कह रही है कि बिल्कुल भी इसका कोई टॉक्सिक इफेक्ट होता है वो साबित नहीं होता है, ठीक है। तो ये यूजेस भी थोड़े से याद में रख लेना, क्योंकि वो इस तरीके से भी क्वेश्चन बना सकता है ना कि यार इनमें से, अ, किस पर, अ, क्या यूज है, क्या मेडिसिनल यूज है गुडुची का या गिलोय का। नेक्स्ट फिफ्थ क्वेश्चन के ऊपर आ जाएं। India's major export destination of fresh fruits during 2021 was, इनमें से कौन सा इंडिया का मेजर एक्सपोर्टिंग डेस्टिनेशन था फ्रेश फ्रूट्स का 2020-21 के अंदर? Option A Bangladesh, B US, C Russia, D Ukraine या फिर E none of the above, ठीक है। तो अगेन ये एक, अ, फैक्चुअल क्वेश्चन है, तो यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए बांग्लादेश। तो सबसे ज्यादा जो हमने फ्रेश फ्रूट्स एक्सपोर्ट किए हैं 2020-21 में वो बेटा बांग्लादेश को किए हैं। तो दिस वाज द न्यूज. तो, अ, न्यूज के अंदर दो, अ, पॉइंट्स को मेनली हाईलाइट किया गया। एक तो गुआवा को, तो सरकार ने बोला कि गुआवा का जो एक्सपोर्ट है 2013 से लेकर के अगर अभी तक मैं देखता हूँ 2013 के मुकाबले, मतलब कि मैं 2020-21 के पीरियड को 2013 के पीरियड से कंपेयर करता हूँ, तो मेरा जो एक्सपोर्ट है गुआवा का 260% से बढ़ा है हिंदुस्तान का, ठीक है। एंड ओवरऑल फ्रेश फ्रूट्स में भी काफी अच्छा ग्रोथ देखने को मिला है, जिसके अंदर फ्रेश ग्रेप्स जो हैं ये लार्जेस्ट एक्सपोर्टेड आइटम्स हैं among all fresh food category. तो ये भी अपने आप में एक क्वेश्चन बन सकता है कि, अ, फ्रेश फूड कैटेगरी के अंदर सबसे ज्यादा एक्सपोर्ट किस आइटम का हुआ है। वो नीचे ऑप्शन दे देगा भाई ग्रेप्स का हुआ है, गुआवा का हुआ है, अ, मैंगो का हुआ है, ऑरेंजेस का हुआ है। तो डेफिनेटली वो भी एक तरह का क्वेश्चन वो पेपर के अंदर पूछ सकता है, है ना। Now, during 2021, fresh grapes and other fresh fruits accounted for 92% in India's total export of fresh fruits. ठीक है, तो ग्रेप्स का एक मेजर शेयर यहाँ पर अपने को देखने को मिलता है। ओके, अब इंडिया के अगर हम मेजर एक्सपोर्टिंग डेस्टिनेशन देखते हैं जहां से हमने क्वेश्चन डिराइव किया था, वो सबसे पहले है बांग्लादेश। ये वैल्यूज आपको बिल्कुल भी याद करने की जरूरत नहीं है। पहले नंबर पर बांग्लादेश है, दूसरे नंबर पर आपका नीदरलैंड्स है और तीसरे नंबर पर यूएई है। तो तीन ही याद रख लेना। उसके बाद UK, Nepal, Iran, Russia, Saudi, Oman, Qatar, ये भी सब आपको याद रखने की जरूरत नहीं है। ये वैल्यू सिर्फ और सिर्फ मैंने आपकी रेफरेंस के लिए यहाँ पर दी है, उसके अलावा इसका कोई यूज नहीं है, पेपर के अंदर नहीं पूछने वाला। जो टॉप 10 कंट्रीज यहाँ पर मैंने आपको शो की हैं, इंडिया का जो फ्रेश फ्रूट का एक्सपोर्ट है 82% तो इन्हीं द-, अ, 10 देशों को जाता है। यानी कि अगर हम 100 किलो फ्रेश फ्रूट बेचते हैं पूरी दुनिया में तो 100 में से 82 केजी तो सिर्फ इन 10 देशों में जा रहा है। सिक्स क्वेश्चन के ऊपर आ जाएं। India major exporting destination of dairy products. हम सबसे ज्यादा डेयरी प्रोडक्ट्स किस देश में एक्सपोर्ट हमने किए हैं 2020-21 में? A UAE, B Malaysia, C Singapore, D US, E none of the above. Again guess work बेटा, इन सब क्वेश्चंस के अंदर मैं आपको टाइम एंड अगेन बार बार सावधान कर रहा हूं कि गेस वर्क या तुक्केबाजी ज्यादा मत करना, अगर करोगे तो उसमें अल्टीमेटली आपका ही नुकसान होगा, तो उसको अवॉइड करना।
तो इंडिया का major exporting destination of dairy products 2021 में था आपका ऑप्शन ए यूएई। सबसे ज्यादा हमने डेयरी प्रोडक्ट्स यूएई में ही एक्सपोर्ट किए हैं। ओके, सो, अ, कर्ड, योगर्ट और पनीर, इसमें 200% का राइज देखने को मिलता है 2013-14 के मुकाबले अगर हम 2021-22 को कंपेयर करते हैं, ठीक है। और डेयरी प्रोडक्ट्स अगर कंपाउंड एनुअल ग्रोथ रेट देखा जाए पिछले 5 सालों का तो 10.5% के ऊपर ऑन एन एवरेज पिछले 5 सालों में हर साल ग्रो किया है। इस टाइप का क्वेश्चन भी वो पेपर में पूछ सकता है कि, अ, compound annual growth rate dairy products का पिछले, अ, एक्सपोर्ट जो है कम, अ, उसमें क्या, अ, कंपाउंड एनुअल ग्रोथ रेट है डेयरी प्रोडक्ट्स के लिए पिछले 5 सालों में, तो 10.5% आपको याद करना है। मेजर एक्सपोर्ट डेस्टिनेशन में नंबर 1 पर बेटा यूएई है, नंबर 2 पर बांग्लादेश है, नंबर 3 पर यूएस है। बाकी के आपको याद करने की जरूरत नहीं है। ओके, और ये जो 10 देश हैं यहाँ पर ऊपर लिस्ट में गिवन है, हमारा 61% एक्सपोर्ट इन 10 देशों में जाता है। चलो जी सेवंथ क्वेश्चन पे आ जाओ। हलारी ये किसका ब्रीड है? कैटल का, शीप का, डंकी का, गोट का या चिकन का? Halari is a breed of, ठीक है। अब किसी ने अगर पीआईबी, current affairs, न्यूज वगैरह सब पढ़ा होगा वो इसका आंसर ठीक से कर पाएगा, नहीं तो मुश्किल आ जाएगी। तो हलारी जो है बेटा ये किसका ब्रीड है? Halari is a breed of option A cattle, sorry not option A cattle, it is of donkey, option C. Halari donkey का ब्रीड है बेटा, ठीक है। Halari is a breed of donkey. Halari donkey एक काफी इंपॉर्टेंट लाइव स्टॉक इसको कंसीडर किया जाता है, स्पेशली जो सेमी एरिड एरिया है ना, अ, गुजरात के सौराष्ट्र, जामनगर और द्वारका डिस्ट्रिक्ट के वहां पर। तो आपसे वो रीजन भी पूछ सकता है कि ये जो हलारी डंकी है ये मेनली किस एरिया के अंदर आपको मिलता है, ठीक है। और दो स्पेशल, अ, पेस्टोलिस्ट कम्युनिटीज हैं, अ, भारवड़ और रबाड़ी, ये इस डंकी को यूज करते हैं as a pack animal. Pack animal basically, अ, झुंड यूज किया जाता है और इसको मेनली यूज किया जाता है लगेज कैरी करने के लिए, माइग्रेशन वगैरह के लिए, ठीक है। अ, एंड क्योंकि ये जो पेस्टोरलिस्ट्स हैं ये रेगुलरली माइग्रेट करते हैं पानी और वर्क और खाने की तलाश में, ओके। एंड ज़्यादातर वुमेन हैं जो इन डंकीज की टेक केयर करती हैं। उसके अलावा एक कुंभर जो एक पॉटर कम्युनिटी है वो भी इस एनिमल को यूज़ करते हैं for pottery work, specially Dwarka और जामनगर डिस्ट्रिक्ट के अंदर। तो मेनली तो आपने क्या क्या याद रखना है, आपने एक तो ये याद रखना है कि हलारी जो है ये एक डंकी है। दूसरा आपने स्टेट याद रख लेना कि गुजरात रीजन में आपको मेनली मिलता है। एट्थ क्वेश्चन के ऊपर आ जाएं। What is the target of water supply under Jal Jeevan Mission to rural household by 2024? Jal Jeevan Mission के अंदर टारगेट क्या है? 35 litres per capita per day. इसका क्या मतलब होता है कि हर व्यक्ति को पैंतीस लीटर पर डे पानी मिलना चाहिए। एक परिवार की बात नहीं हो रही यहाँ पर, पर कैपिटा बात हो रही है। पर कैपिटा का मतलब होता है per individual. 45 litres per capita per day, 55 litres per capita per day, 65 litres per capita per day और 75 litres per capita per day. तो यहाँ पर आपका सही जवाब क्या हो जाएगा बेटा? सही जवाब आपका हो जाएगा option C, 55 litres per capita per day का टारगेट है। जल जीवन मिशन कहता है कि हमको हर रूरल परिवार के अंदर एक व्यक्ति के हिसाब से 55 लीटर पानी जो है हर रोज का अवेलेबल करवाना है। नाइन्थ क्वेश्चन, लाइवस्टॉक सेंसस 2019 के हिसाब से स्ट्रे डॉग्स और कैटल का टोटल पॉपुलेशन, स्ट्रे डॉग और स्ट्रे कैटल यानी कि जो सड़क के ऊपर डॉग्स एंड काउज होती हैं उनका बेसिकली पॉपुलेशन आपसे पूछा गया है यहाँ पर। 190 मिलियन, 203, 210, 220 और 230, ये कई बार अप्रोक्सीमेट वैल्यूज होती हैं। तो the right answer guys over here is option B 203 million. तो जो आपका लाइव स्टॉक सेंसस है उसके हिसाब से जो स्ट्रे डॉग्स और स्ट्रे कैटल का पॉपुलेशन है वो है 203.31 लाख। ऑप्शन के अंदर आपको थोड़ा अप्रोक्सीमेशन के अंदर गिवन था। चलिए, and this is the 10th and the final question guys. A special fund of rupees X crore has been set up in NABARD to provide credit at affordable rates to boost food processing sector. Okay, NABARD के अंदर एक स्पेशल फंड बनाया गया है। ये कितने करोड़ का फंड है? इस फंड का काम है कि फूड प्रोसेसिंग सेक्टर में जो लोग काम कर रहे हैं उनको पैसा प्रोवाइड किया जा सके सस्ते ब्याज दरों पर। तो एक्स में क्या आएगा? 500 करोड़, 1000 करोड़, 1500 करोड़, 2000 करोड़ या फिर none of the above. The right answer over here guys will be option D 2000 crore. ये जो फंड है आपका, जो स्पेशल फंड है NABARD के पास अफोर्डेबल रेट्स पे फूड प्रोसेसिंग सेक्टर को बूस्ट करने के लिए, ये 2000 करोड़ रुपए का फंड रहेगा। ओके, और इस फंड के अंदर लोन्स किस किनको दिए जा सकते हैं? इंडिविजुअल एंटरप्रेन्योर्स को दिए जा सकते हैं, कोऑपरेटिव सोसाइटीज को दिए जा सकते हैं, फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन को दिए जा सकते हैं, कॉर्पोरेट्स को भी दिए जा सकते हैं, जॉइंट वेंचर्स को भी दिए जा सकते हैं, जो स्पेशल पर्पस व्हीकल्स हैं उनको भी इसके अंडर लोन दिया जा सकता है। अगर कोई एंटिटी जिसको सरकार प्रमोट कर रही है उसको भी दिया जा सकता है। मॉडर्नाइजेशन पर्पस के लिए हो या नई ऑर्गेनाइजेशन सेटअप करने के लिए हो, एक्सपेंशन के लिए हो, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करने के लिए हो, डेजिग्नेटेड फूड पार्क्स में, तो हर तरीके से इस फंड के अंदर जो है पैसा आप ले सकते हो। ठीक है बेटा, 2000 करोड़ का फंड है और NABARD का फंड है, ये याद रखना है। चलिए guys, so this were the 10 questions. इसी तरीके से 10-10 क्वेश्चंस आपको प्रोवाइड करते जाएंगे एंड uh, बहुत यूजफुल आपको ये रहने वाले हैं। तो ये सारे लेक्चर्स जरूर देखिएगा, पिछले लेक्चर्स भी देख लीजिएगा, आपकी स्क्रीन के ऊपर अभी प्लेलिस्ट आ जाएगी पिछले लेक्चर्स की भी जो current affairs के हैं। एंड पीडीएफ आपको टेलीग्राम के ऊपर अवेलेबल रह जाती है। कोई भी दिक्कत हो, कोई भी डाउट हो, आप कांटेक्ट कर सकते हो, आप मुझे Whatsapp कर सकते हो, आप मेल कर सकते हो, आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख करके हाईलाइट कर सकते हो, आप टेलीग्राम के ऊपर भी मैसेज कर सकते हैं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Till then take care and bye guys.